भाई और भेनों, जलिया वाला बाक वो स्थान है जिसने सरदार उधम सी, सरदार भगत सी, जैसे अंगिनत क्रांती विरों, बलिदानियों, सेनानियों, हिंदुस्तान की आधाधी के लिए मर मिटने का हौसला दिया 13 अप्रिल 1919 के वो 10 मिनिट, हमारी आधाधी की लड़ाई की, वो सत्य गाता, चीर गाता बन गए, जिसके कारण आज हम आधाधी का अमरुत महोत सो मना पा रहे हैं ऐसे में आधाधी के 45 वर्ष में जलिया वाला बाग का समारक का आधुनिक रूप देश को मिलना, हम सभी के लिए बहुत बड़ी प्रेणना का आउसर है यह मेरा सोभागी रहा है कि मुझे कई बार जलिया वाला बाग की इस पवित्र धर्ती पर आने का, यहां की पवित्र मिट्टी को माथे पर लगाने का सोभागी मिला है आज जो रिनुवेशन का काम हुआ है, उसने बलीदान की अमर गाथाओं को और जीवन्त बना दिया है यहां जो अलग अलग गैलेरी बनाई गई है, जो दिवारों में शहीदों के चित्र उकेरे गए है, शहीद उदम सींजी की प्रतिमा है, वो सब हमें उस काल खण में लेकर जाते हैं जलियावला बाग नर्संहार से पहले इस्थान पर पभीत्र वैशाईकी के मेले लग दे थे इसी दिन गुरु गोविन सीजी ने सरबद्दा भला की भावना के साथ खालसा पंद्ध की स्थापना की थी आजाती के पच्चतरवे साल में जलियावला बाग का ये नया स्वरूप देश वाचियों को इस पवित्र स्थान के इतिहास के बारे में इसके अतीत के बारे में बहुत कुछ जानने के लिए प्रेरित करेगा इस्थान नई पीड़ी को हमेशा याद दिलाएगा कि हमारी आजादी की यात्रा कैसी रही है यहां तक पहुंचने के लिए हमारे पूर्वजों ने क्या क्या किया है कितना त्या कितना बलिदान अंगिनत संगर्ष राष्टर के प्रती हमारे करतबे क्या होने चाहिए कैसे हमें अपने हर काम में देश को सर्वो पर ही रखना चाहिए इसकी भी प्रिना नई उर्जा के साथ इसी स्थान से मिलेगी